सफलता की मंजिल पाने के लिए संघर्ष उतना ही ज़रूरी है जितना मनुष्य के जीवन में जीने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष और आपके अपने चैनल stellar फार्मिंग पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो बकरी पालन से संबंधित रहने वाली है और आज हम हैं पटना ज़िले के पालीगंज तहसील यानी ब्लॉक के अंदर महाबलीपुर गाँव में। दोस्तों, ओमकार तिवारी जी हैं जो पिछले लगभग दो वर्षों से बकरी पालन का काम कर और काफ़ी अच्छे तरीके से इसका संचालन ये कर रहे हैं। बकरी पालन में क्या क्या समस्याएं इन्होंने झेला है। आमतौर पे जब हम बकरी पालन करते हैं और अच्छे तरीके से तकनीकी जानकारी नहीं होती, बहुत सारी समस्याओं का सामना दोस्तों हम लोग को करना पड़ता है। तो आइए आज तमाम तरह की जानकारी बकरी पालन में क्या क्या हमको सावधानियां बरतनी चाहिए और कैसे हम बकरी पालन को एक प्रॉफिटेबल बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं, तमाम तरह की जानकारी हम जानने की कोशिश करेंगे ओमकार तिवारी जी से। तो आइए देर न करते हुए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
नमस्कार सर, धन्यवाद आपके विजिट के लिए।
ओमकार जी, अपने बारे में थोड़ा सा परिचय दे दीजिए।
मैं सर पहले बीएसएफ में 1990 में हम ज्वाइन किए थे। करीब तेरह चौदह साल सर्विस करने के बाद रेजिग्नेशन दे करके और हम पशुपालन में जुड़े।
जी जी। जी जी।
घर में काफ़ी समस्या थी, सभी भाई बाहर फौजी में हैं तो एक आदमी घर में रहना ज़रूरी था।
जी जी।
इस आवश्यकता को समझ करके हम आ गए घर और पशुपालन में जुड़े हुए हैं और करीब हम दस साल से डेयरी चलाए हैं और पिछले दो डेढ़ दो वर्षों से बकरी पालन में जुड़े हुए हैं।
हम्म, जी जी। जी जी। हम्म, काम कर रहे हैं।
जी।
ये इस जब बकरी पालन का प्रशिक्षण वगैरह कहीं से आपने लिया है?
जी, हम सुधीर सर के माध्यम से यूट्यूब से जुड़े हुए थे और उनके दिशा निर्देश और सलाह से हम धीरे धीरे इसमें पारंगत हुए हैं।
हाँ। हाँ। हम्म,
तो प्रैक्टिकली तो हम जाकर प्रशिक्षण नहीं ले पाए हैं, फुर्सत नहीं मिल पाया हमको, ऐसा मौका मिला नहीं, लेकिन फिर भी उनका काफ़ी सहयोग रहा है।
जी जी। हम्म। सर, ये जब बकरी पालन का शुरुआत आप दो वर्ष पहले लगभग किए, तो कितने बकरियों से इसकी शुरुआत किए थे?
हम दस बकरी से शुरू किए थे।
हम्म,
दस बकरी ब्लैक बंगाल का बकरी लोकल क्षेत्र से लाए थे और धीरे धीरे उसी पे हम ट्रेनिंग करते गए।
जी जी।
समझिए प्रशिक्षण मेरा वही था प्रैक्टिकल के रूप में, और उसमें सफलता मिलते गई और आज धीरे धीरे हम अभी टोटल फोर्टी फाइव के आसपास में हम पहुँचे हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल। आसपास है। यानी मतलब कम बकरियों से शुरू किए और उसी से फिर धीरे धीरे प्रैक्टिकल नॉलेज आपको जब उसी से आपको मिला,
जी। जी हाँ, हाँ बिल्कुल, बिना प्रैक्टिकल के सर कुछ नहीं है।
क्योंकि ट्रेनिंग तो थ्योरेटिकली दिया जाता है।
ट्रेनिंग थ्योरेटिकल पाँच दिन या सात दिन के लोग देते हैं आमतौर से, लेकिन मैं तो प्रशिक्षण देने वाले से अनुरोध करूंगा कि इसकी ट्रेनिंग कम से कम पंद्रह दिन की होनी चाहिए, ताकि कुछ लोग अनुभव ले सके।
जी जी। जी। जी जी।
पाँच दिन में थ्योरी होता है, थ्योरी तो लोग किताब में पढ़ के बैठ जाते हैं, प्रैक्टिकल जब तक अनुभव नहीं होगा, या बकरी पालन जो भाई मेरे शुरू करना चाहते हैं उनको ये कम से कम दो बार तीन बार हर एक फॉर्म पे जाके विजिट करें, एक दिन दो दिन टाइम दें, कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, क्या खिलाते हैं, क्या क्या समस्या है।
हम्म, जी जी।
ऐसा नहीं कि चार दिन प्रशिक्षण पा लिए और चार दिन यूट्यूब देखे और बकरी पालन में कूद गए तो वो नुकसान का बेड़ा उठाना ही पड़ेगा उनको।
बिल्कुल दोस्तों, देखिए ये बहुत पते की बात सर कहे हैं कि आप कम बकरियों से ही शुरुआत कीजिए और उससे आप अनुभव लीजिए और तब अपनी संख्या को धीरे धीरे बढ़ाइए, तब आप आप इसको जो बकरी पालन है उसको एक प्रॉफिटेबल बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। आज देखा गया है सर कि बहुत जल्दी लोग बहुत तेज़ी से इसमें आते हैं और उतने ही तेज़ी से बंद भी हो रहा है बकरी पालन, तो उसका एक मुख्य कारण मुझे लगता है शायद यही है।
जी हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। यही है। तो वो लोग पूंजी वाले हैं, मान लीजिए बाहरी बकरी सिरोही है या बरबरी है, कहीं बाहर से हम लेके आ जाते हैं, आने के बाद जो है वहाँ से सीधे कूद गए फार्म हाउस में और उनको अनुभव नहीं है क्या खाएँगे, क्या खिलाएँगे, बाहर से बकरी आई है, कैसे सेटलमेंट होगी क्या क्या इनकी समस्या है, इस चीज़ को वो अनुभव नहीं कर पाते।
जी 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 जी। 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 जी जी।
और नतीजा होता है कि नुकसान शुरू हो जाता है।
जी जी।
और एक बार इसमें नुकसान हुआ तो दो मरा, चार मरा, पाँच मरा तो आदमी डिमोरलाइज होता है, कहता है कि अरे बाप ये तो बहुत ख़राब चीज़ है, इसको जल्दी हटाओ।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
औने पौने दाम में बेच करके कहते हैं कि नहीं, बकरी पालन सबसे मतलब कि फालतू।
फालतू का चीज़ है। सर हम अब आते हैं इसके खान पान के बारे में, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि बकरियों को कैसे खिलाने की व्यवस्था होनी चाहिए।
बकरियों का खाने पीने का व्यवस्था खुले जगह में जितना ज़्यादा जगह होगी उतना ही आप प्रॉफिटेबल रहेंगे, क्योंकि बकरी जो है एक हिरन की जात होती है, इनको दौड़ना, भागना, कूदना, लड़ना, झगड़ना इनके नेचर में शामिल है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी।
तो इनका जो खाने का सिस्टम अगर आप चाहेंगे कि एक जगह खटाल के तरह नाद बना दे, एक ही जगह ये खा ले, तो वो ऐसा संभव नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म।
इनको दो जगह तीन जगह करके खिलाएं, एक दूसरे में दौड़ेंगे, वहाँ वो जाएगा, वहाँ वो जाएगा, आसपास जब दौड़ धूप करेगा तो इनका पाचन क्रिया भी सही होगा, एक्सरसाइज भी सही होगा और ये बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे।
जी जी। बिल्कुल। जी जी।
इसलिए इनका खान पान का व्यवस्था और सूखा खाना ये लोग ज़्यादा पसंद करते हैं।
सूखा।
जी
जी जी। हरे चारे का कोई कोई बंदोबस्त सर आप किए हुआ?
हाँ, हरा चारा का व्यवस्था है सर। अभी तक पिछले महीना तक जई हमने हरा चारा में लिया था बरसीम, और अभी बाहर में हमने जिनोरा लगा रखा है जो कि एक हफ्ता में हाँ सूडान, सरगम सूडान एक हफ्ता में चालू हो जाएगा।
जी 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 जी। हम्म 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 सूडान जिसको कहते हैं। जी जी। जी जी।
बाहर फसल लगा हुआ है।
जी जी, बहुत बढ़िया सर। सर अब हम आते हैं इसके थोड़ा सा रहने वहने का कैसा होना चाहिए, जैसे जो इसका आवास प्रबंधन होता है तो उसके बारे में, क्योंकि हम देखते हैं कई बार लोग इसके कंस्ट्रक्शन में ही काफ़ी खर्च कर देते हैं और जिसके कारण जो है जो चीज़ में जहां आप बकरी से प्रॉफिट कमा रहे हैं तो उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, ना कि कंस्ट्रक्शन में।
जी।
तो इस कुल मिला के अगर कहा जाए तो इसका आवास प्रबंधन कैसा होना चाहिए उसके बारे में।
देखिए सर, बकरियों को तो गरीबों की गाय कहा गया है, तो इनका आवास साधारण हो, यह न कि इनके लिए पक्का बिल्डिंग बने, शटर बने, पंखा, बिजली, इनको कोई आवश्यकता नहीं है।
जी जी। जी जी।
इनको जो है साधारण झोपड़ी मड़ई में रखिए, जहां इनको खुला हवा पूरब पश्चिम से चारों तरफ से हवा आता जाता रहे, ताकि इनके रूम में गैस न बने, बदबू न हो, और सफाई पर ध्यान रखें।
हम्म। जी जी। हम्म
बाकी इनकी आवास में कोई खर्चा नहीं है।
जी
कम से कम खर्च के आवास में ये लोग रह सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इनके ऊपर खर्च किया जाए भोजन पे, देख रेख पे, तो आदमी प्रॉफिट में रहेगा।
जी जी। जी जी। जी जी।
आवास के रात को तो दिन भर तो ये लोग, ये बगीचा है करीब सर दस कट्ठा में, और दस कट्ठा में लोग दिन भर विचरण करते रहते हैं और रात को सोने के लिए वो जो व्यवस्था बनाया आपने देखा है, उसी में इन लोग को डाल देते हैं, रात भर रह लेते हैं।
जी जी। हम्म। जी जी। जी जी। जी जी।
सर्दियों में पोलोथीन का घेरा वगैरह डाल देते हैं ताकि बारिश शीत का हवा न प्रवेश करे।
हम्म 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 हम्म, जी जी। जैसे सर अब मान लीजिए अगर कोई हमारे व्यूअर्स या सब्सक्राइबर हैं जो बकरी पालन करना चाहते हैं, अगर मान लीजिए दस बकरियों से वो शुरुआत करते हैं तो उसके लिए उनके पास कितनी जगह की आवश्यकता होनी चाहिए?
जी जी। देखिए सर, जितना ज़्यादा से ज़्यादा जगह हो बकरी के लिए उतना प्रॉफिटेबल है, क्योंकि इनको दौड़ना भागना काफ़ी नेचर में शामिल है।
हम्म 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 जी जी।
तो ज़्यादा से ज़्यादा जगह हो, कहने का मतलब अगर दस कट्ठा नहीं है तो कम से कम चार कट्ठा ज़मीन होना चाहिए।
हम्म
रहने का आवास जो है नाइट वाला, वो छोटा से छोटा जगह हो, हवादार हो।
हम्म हम्म जी जी।
बाकी जगह विचरण करने के लिए खुला जगह होना चाहिए ताकि दिन भर ये लोग अपना दौड़ भाग कर सकें।
घूमने के लिए होना चाहिए। घूमे फिरे।
जी।
जी जी। सर अब हम आते हैं थोड़ा सा इसके कोई भी चीज़ का हम पालन करते हैं तो उसमें बीमारी वगैरह भी आता ही आता है।
जी जी।
तो अब हम आते हैं इसके बीमारियों के बारे में, बकरियों में, बकरी पालन में क्या क्या समस्याएं आती हैं, कौन कौन सी मुख्य बीमारियां आती हैं और उसका रोकथाम कैसे किया जाए, हमारे व्यूअर्स जो हैं उनको बताइए आप।
सर इनमें तो सबसे प्रमुख बीमारी दो ही है, एक एटी होता है और एक पीपीआर होता है, जिसका आज तो वैक्सीन काफ़ी चल गया है और वैक्सीन के माध्यम से इसको नियंत्रण में किया जा रहा है।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म
लेकिन बाकी जो बीमारी के तौर पे है इनका सर सबसे ज़्यादा बीमारी इनको नमोनिया, सर्दी, बुखार, खांसी, ये इनका मुख्य बीमारी है।
जी जी। हम्म
और इनसे बचने के लिए इनको जो है पानी शुद्ध होना चाहिए और मिनरल्स का इन पे इस्तेमाल कीजिए और शाम के समय में इनको पानी न पिलाया जाए।
हम्म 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 अच्छा।
शाम पाँच बजे के बाद इनको पानी नहीं चाहिए, हाँ, सर्दी उर्दी से बचने के लिए।
सर्दी वर्दी से बचने के लिए। जी जी।
और सप्ताह में सर वही मीठा करू तेल, जवाइन वगैरह जो है थोड़ा देते रहने से इनका संतुलन ठीक रहता है।
हम्म हम्म हम्म। ये तो जैसे मुख्य बीमारी है उसके बारे में बताएं, इसके अलावा भी कुछ समय समय पे जैसे मौसम के अनुसार आता है तो उस उनमें कौन सी बीमारियां हैं और उसके उसके रोकथाम के लिए क्या होना चाहिए?
मौसम परिवर्तन में सर वही जैसे आदमी में होता है सर्दी जुकाम वगैरह, मौसम का परिवर्तन बुखार हो जाता है, सेम इनके साथ भी यही समस्या है।
जी जी। जी जी। जी जी।
मौसम के परिवर्तन में कोई भी जीव है या बकरी हो या गाय हो, उस पर प्रभाव पड़ेगा ही मौसम का, तो उसके अनुकूल सर्दी जुकाम होता है इन लोग का, तो घरेलू दवा या बाहर से बाज़ार से दवा ले करके एक दो खुराक देने से लोग ठीक हो जाती है।
हम्म हम्म, जी जी। हम्म हम्म हम्म। आप तो अभी तो हम देख रहे थे आपका पूरा उधर बंदोबस्त किया हुआ है और अच्छा सा मेडिसिन आप सब रखे हुए हैं।
हाँ सर, मेडिसिन रखे हुए हैं सर, इसलिए कि जो बकरी बच्चा देने वाली है, बच्चा देने से दस दिन पूर्व और बच्चा देने के दस दिन बाद तक इन पे विशेष ध्यान देना होता है, क्योंकि बच्चा देने से दस दिन पूर्व अगर हम इसको मिनरल का डिफिशेंसी पूरा नहीं करेंगे तो बच्चा कमज़ोर होगा, बकरी को प्रसव देने में दिक्कत होगी, भाड़ बिगने का समस्या आ सकता है, बकरी बच्चा देने के बाद उठ नहीं पाएगी।
जी जी। जी जी। अच्छा। जी जी। हम्म हम्म, जी जी। हम्म हम्म
तो इनके लिए दस दिन पंद्रह दिन मिनरल इनको पहले देते हैं और दस दिन बाद तक देते हैं ताकि ये फिर एक महीना में प्रेग्नेंट होने के कंडीशन में तैयार हो जाए।
हम्म, जी जी।
जितना जल्द हमको जी मतलब कि प्रेग्नेंट होंगे उतना जल्दी हमको बेनिफिट होगा।
बिल्कुल। जी जी। अभी सर जैसे आपके पास कौन कौन सा नस्ल है जो ये 45 लगभग 45 46 के आसपास बकरियां हैं तो इसमें मुख्यतः आपके पास कौन कौन सी नस्ल है? थो, थोड़ा सा और आगे।
इसमें सर हमारे पास अभी मुख्य रूप से ब्लैक बंगाल ही है, जिसकी संख्या करीब पंद्रह सोलह है, और बाकी जो अभी बच्चे दिखाई दे रहे हैं पंद्रह बीस के अंदाज में, वो सब क्रॉस ब्रीड है, क्योंकि हमारे पास ब्रीडर जो है गुजरी सिरोही का है और ब्लैक बंगाल से हमने क्रॉस कराया तो क्रॉस बच्चा हो गया।
जी जी। जी जी। हम्म हम्म, अच्छा। हम्म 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 हम्म, जी जी।
अब तो ना वो ब्लैक बंगाल रहा और ना ही वो सिरोही रहा, बाहरी है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी जी। हालांकि वेट गेन अच्छा करेगा और और हाइट भी अच्छा होगा।
वेट गेन अच्छा जी जी सर, इसलिए अभी बच्चे हैं हमारे पास बीस के आसपास में जो क्रॉस ब्रीड में है, और दो चार बकरी बाहर से हम लाए हैं, गुजरी है, सिरोही है, दो चार पीस ऐसी अनुभव के लिए लिए हैं कि इनका क्या रिजल्ट होता है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म जी।
और ब्लैक बंगाल मुख्य रूप से हमारे पास बकरी है पंद्रह सोलह।
हम्म
इसमें एक डिमेरिट यही है सर, ब्लैक बंगाल दूध कम देती है, बच्चा ज़्यादा देती
हम्म। बिल्कुल। एक मिनट थोड़ा सा। आते हैं जैसे ब्लैक बंगाल में देखा गया है मुख्यतः कि ये बच्चा ज़्यादा देती है कम से कम तीन भी देती है दो तो देती ही है तीन चार भी देती है।
है। जी हाँ हाँ जी, तीन चार भी देती,
लेकिन दूध का इसमें कमी होता है जिसके कारण बच्चे की मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा हो जाता है।
बहुत ज़्यादा होती है।
तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए इसका मैनेजमेंट कैसा हो अल्टरनेटिव व्यवस्था कैसा होना चाहिए?
<coughs> देखिए सर, इसमें सबसे बड़ी चीज़ है, ये तो प्राकृतिक है, इनका जनरेशन में शामिल है दो से चार बच्चा देना।
जी जी। बिल्कुल।
थोड़ा सा उनके ऊपर जो बकरी चार बच्चा देती है उसमें पशुपालक को ध्यान देना पड़ेगा, उसको एक्स्ट्रा डाइट अलग रख करके उनको एक्स्ट्रा मेंटेनेंस किया जाए, ताकि चार बच्चा देने के बाद उनको चार बच्चा पालने के लिए दूध सफिशिएंट हो सके।
हम्म हम्म, जी जी। हाँ, हम्म हम्म
और अगर ऐसा नहीं होता है तो उनको बाहरी दूध निपुल से वगैरह से पिला करके, जी हाँ, काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है बच्चे को पालने में।
हम्म। गाय वाय का दूध देना पड़ेगा। हम्म हम्म। जी जी।
और यही चीज़ बड़े बाहरी बकरी जो है, सिरोही है, गुजरी है, इसमें नहीं है, क्योंकि ये लोग अक्सर एक या दो बच्चा देती है और आधा किलो भी दूध दिया तो बच्चा को पीने के सफिशिएंट, हाँ प्रॉफिट देगा सर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। सफिशियंट है। और बच्चा ही जो है वो आगे जाके आपको प्रॉफिट देगा।
बच्चा ही इसका मूल पूंजी है।
जी जी बिल्कुल।
गाय का बच्चा मरने के बाद जो है गाय का दूध दूह के किसान संतुष्ट होता है कि चलो चार किलो बच्चा पीता था इसको बेच लेंगे तो संतुष्टि मिलेगी, लेकिन बकरी में बच्चा ही पूंजी है।
हम्म हम्म। जी जी जी। जी जी बिल्कुल।
बच्चा डैमेज हो गया तो बकरी पालन नुकसान में है।
जी जी। सर अब आते हैं थोड़ा सा हम इसके सेल्स एंड मार्केटिंग के बारे में क्योंकि पालना कोई भी चीज़ आसान है बेचने में समस्या आती है तो इसका मैनेजमेंट आप कैसे किए हुए हैं?
इसका मैनेजमेंट सर अभी तक जो भी हमने बिक्री किया है लोकल मार्केट में ही बिक्री किया है। लोकल लोग अभी धीरे धीरे इसमें उत्साहित हो रहे हैं।
हम्म
अच्छा नस्ल अच्छा बच्चा देख करके लोग गांव घर से आते हैं मेरे पास कि पंडित जी हमारे को जो है बच्चा नस्ल का बकरी दीजिए जो बांध करके खिलाया जा सके।
हम्म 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 हम्म, जी जी।
चराना आजकल सबसे ज़्यादा कठिन समस्या होते जा रहा है।
जी जी।
चरागाह नहीं है या किसी के खेत खलिहान में चरता है तो गाली बात सुनते हैं।
जी जी।
तो लोग पालने के शौक से अभी तक तो ठीक ठाक है, लोग आते हैं और यहीं से लेकर जाते जी।
हम्म ले जाते हैं। सर अंत में मेरा सवाल है जो भी हमारे व्यूअर्स या सब्सक्राइबर आपको देख रहे हैं तो आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगे सर?
जी।
बहुत सारे हमारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो कतर और संयुक्त अरब अमीरात यानी जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं वहाँ जाके और लोग काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ उतना अच्छा से काम नहीं मिल रहा है, जिसके कारण वो लोग भी चाहते हैं और कमेंट भी करते हैं कि सर हम आके यहाँ बकरी पालन शुरू करेंगे, तो उन सबको क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए ये सर अपना काम है।
जी जी।
हमारा बिहार जो है, लोग क्या कहेगा इसके पीछे परेशान है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
लोग क्या कहेगा, लोग से हमको नहीं जाना है।
हम्म
काम करने में कोई बुराई नहीं है।
हम्म
हम ब्राह्मण हैं और हमने अपना पशुपालन किया है, बकरी पालन किया है, तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
और इसको कम से कम पूंजी में स्टार्ट किया जा सकता है और इसका बेनिफिट हर समय बेनिफिट, तो ये एटीएम है सर, बकरी पालन एक एटीएम है।
हम्म हम्म जब मन करे बेचिए और पैसे।
जब मन के, हाँ, दो पैसा कम या दो पैसा ज़्यादा।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हमको आज ज़रूरत है तो किसी भी कटर को भी बुला लेंगे, जो मीट काटता है, मीट बेचता है, वो आएगा, ठीक है, पाँच हज़ार नहीं देगा, चार हज़ार देगा, लेकिन आज के डेट में आज चाहे तो आज बिक्री हो सकता है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
गाय भैंस नहीं है कि आज हमारा पचास हज़ार का गाय है तो पचास हज़ार रुपया जिसके पास होगा वही लेगा, लेकिन ये तो चार हज़ार से पाँच हज़ार से दस हज़ार तक है, तो इसको बेचना कोई बड़ी बात आज के मार्केट में नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
और इसी का दुनिया है। आप दूध लेकर के बाज़ार में बैठ जाइए, आपका दूध पूछने कोई नहीं आता है, लेकिन आप, आपके पास बकरी है, होली में, दिवाली में, दशहरा में, सावन पूर्णिमा में, या आपको कोई भी त्यौहार, ईद बकरीद हुआ, सब जगह इसका मांग है, शादी ब्याह में मांग है, तो इसका मार्केट कभी धीरे नहीं होने वाला है।
जी जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और पॉपुलेशन जनसंख्या जो है उसी क्रम में और बढ़ते जा रहा है और उसी के अनुपात में इसका मांग भी बढ़ते जाएगा।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल।
जी।
हमको याद है किसी समय में सत्तर अस्सी रुपये किलो मीट था और आज सात सौ रुपये किलो है, तो इसका मांग घटने वाला नहीं है, सब दिन आगे ही बढ़ेगा, इसमें कोई नुकसान नहीं है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। बढ़ेगा बढ़ेगा। जी जी।
आदमी करने वाला कर्मठ होना चाहिए।
बिल्कुल।
अगर आप बकरी पालन करते हैं और सोचते हैं कि बकरी पालन को रात को ताला लगा दिए और रात में घर में जाकर सो जाए, तो आपका नुकसान शुरू लगना पड़ेगा।
साइड बिजनेस करने से नहीं, इसमें लगना पड़ेगा, साइड बिजनेस नहीं होगा।
नहीं, साइड बिजनेस नहीं होगा, इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा।
बिल्कुल। जी जी।
लेबर पे आप इस पे भरोसा नहीं कर सकते, पूंजी आपकी है, आपको ध्यान देना पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल। जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर समय देने के लिए।
ओके सर, नमस्कार।
दोस्तों तो ये थे ओमकार तिवारी सर। काफ़ी अच्छा और काफ़ी एकदम इन्फॉर्मेटिव जानकारी दोस्तों आप लोग को दिए होंगे। काफ़ी अच्छे से इसका संचालन ये कर रहे हैं, काफ़ी कुशलता से इसका काम कर रहे हैं, पूरा समय दे रहे हैं सर। डेयरी फार्मिंग का काम कर रहे थे, लेकिन उसमें उनका, उनको उतना मुनाफा नहीं दिखा, जिसके कारण ये कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा से ये काम कर रहे हैं। फिर भी अगर हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसमें शीघ्र अतिशीघ्र आपको जवाब देने का काम किया जाएगा और जितना जल्दी संभव है उसका आंसर किया जाएगा। दोस्तों आशा ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching. कृषि से क्रांति, एक क्रांति खुद के सम्मान के लिए।